Hello you beautiful people and welcome to Be Healthy India. आज के इस बेहतरीन वीडियो में हम खुलासा करने वाले हैं Pre Workout C4 के बारे में। जी हाँ, हम आपको पूरे डिटेल से बताएंगे कि ये Pre Workout किसे इस्तेमाल करना चाहिए, किसे नहीं इस्तेमाल करना चाहिए। अगर आप जिम जाके वर्कआउट करते हैं तो आपको सप्लीमेंट की नॉलेज तो रखनी ही चाहिए, और अगर आप इसे लेने का प्लान कर रहे हैं तो वीडियो आपके लिए ही है, आप सही जगह पे आए हैं। तो इस वीडियो के माध्यम से मैं आपको कुछ नॉलेज देने की कोशिश करूंगा। अगर ये वीडियो आपको पसंद आई तो इसे लाइक ज़रूर कीजिएगा। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं और कुछ नया सीख लेते हैं। C4 Pre Workout सिर्फ इंडिया ही नहीं दुनिया का सबसे ज़्यादा इस्तेमाल किया जाने वाला Pre Workout है। ये किस काम आता है ये हम आपको बताते हैं। जो इसका मेन काम ये होता है, जब आप वर्कआउट करते हैं तो ये आपको अच्छी खासी एनर्जी प्रोवाइड कर दे देगा और आप हैवी लिफ्ट करना स्टार्ट कर देंगे। आपका ध्यान आपके वर्कआउट पे ज़्यादा लगने लगेगा। पहले अगर आपका ध्यान भटक जाता तो आपका ध्यान बिल्कुल भी भटकेगा नहीं। इसकी हेल्प से आपकी जो मसल है वो भी पंप होने लगेगी और आपकी जो मसल की रिकवरी है वो भी बहुत ही फास्ट हो जाएगी। तो ये इसके बेसिक्स काम है जो ये आपके लिए हेल्पफुल प्रोवाइड करता है। वेल, अब इसके Dosage की अगर बात की जाए तो इसका एक सर्विंग साइज जो होता है 5.7 ग्राम का है और टोटल इसमें आपको 60 सर्विंग्स दी जाती है। ये काम किस प्रकार से करता है ये भी जान लेते हैं। ये जो C4 सब Pre Workout supplement है इसके अंदर बहुत सारे एनर्जी बूस्टिंग Pre Workout में ऐसे इंग्रेडिएंट का इस्तेमाल किया गया है जो आपके मसल को बहुत जल्दी फास्ट रिकवर तो करते ही हैं। जब आप इसे कंज्यूम करते हैं तो ये तुरंत आपके ब्लड स्ट्रीम में फ्लो बहुत ही फास्ट होता है, इसका रिएक्ट बहुत ही फास्ट होता है। सिर्फ 15 से 20 मिनट में आपके शरीर में एनर्जी फील होती है आपको और आप हैवी लिफ्ट करने के लिए आप रेडी हो जाते हैं। C4 के अंदर क्या ऐसे खास इंग्रेडिएंट होते हैं उसके बारे में थोड़ी सी बात कर लेते हैं। सबसे पहला जो इसमें इंग्रेडिएंट होता है वो है बीटा एलाइन। बीटा एलाइन जो इसमें मात्रा दी गई है 1600 mg है, जो नॉर्मल से थोड़ी सी ज़्यादा है। बीटा एलाइन का क्या ये काम होता है, ये आपके मसल को फास्ट रिकवर करता है और आपकी जो थकान होती है एक्सरसाइज करने के बाद वो थकान को भी रिकवर कर देता है और आपके मसल को ये ग्रोथ करने में हेल्प करता है। नेक्स्ट जो इसमें क्रेटिन नाइट्रेट भी डाला गया है, करीब 1000 mg का इसमें डोज है क्रेटिन नाइट्रेट का। जब आप क्रेटिन नाइट्रेट लेते हैं तो आप में से बहुत सारे लोगों ने लिया होगा, तो उसको लेने के बाद आपकी पावर बढ़ जाती है। आपकी बॉडी के अंदर फोस्फोक्रेटिन की जो मात्रा होती है वो पहले से कई गुना बढ़ जाती है, तो इससे आपको और ज़्यादा बेनिफिट मिलता है। नेक्स्ट इसमें एल-आर्जिनिन भी है। आर्जिनिन आपके ब्लड में नाइट्रिक ऑक्साइड को लेवल को बढ़ा देता है। जब आपकी बॉडी के अंदर नाइट्रिक ऑक्साइड का जो लेवल होता है ब्लड में वो अगर इंक्रीज़ हो जाएगा तो जो भी आपके न्यूट्रिएंट होते हैं, आपके फूड से जो न्यूट्रिएंट मिलते हैं वो सब इजीली फ्लो कर पाएंगे, आपके मसल्स तक पहुंचेंगे, तो रिकवरी भी फास्ट होगी, मसल की ग्रोथ भी होगी, तो ये सारे बेनिफिट आपको मिलेंगे। तो फ्रेंड अभी तक तो मैं इसके बहुत सारे बेनिफिट बता सकता था, और भी बहुत सारे इसके बेनिफिट है। अगर मैं वो सारे बेनिफिट आपको बताऊंगा तो ये वीडियो बहुत ज़्यादा लंबी हो जाएगी। सो गाइस, मैंने इसे चारों तरफ देखा, मेरे को एमआरपी तो कहीं पे मिला नहीं। इसके अंदर आपको स्कूप मिलेगा 5.7 ग्राम।
वो आप मेज़र करके ले सकते हैं। और उसकी स्मेल रियली गाइस वो मेरे को तो बिल्कुल भी पसंद नहीं आई। हाँ, जब आप इसे पानी में डाल के पीते हैं तो इसका सिप लेते हैं तो आप फिर उस टाइम पे ज़्यादा पता नहीं चलता है, बट फिर भी गाइस अब इसके कुछ नुकसान के बारे में बात कर लेते हैं, वो बहुत ज़रूरी है। इसके साइड इफ़ेक्ट के बारे में सबको जानना चाहिए अगर आप लेने का सोच रहे हैं तो। तो सबसे बड़ा जो साइड इफ़ेक्ट होता है ये है कि ये कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं है, जो लोग की उम्र 20 साल से कम है तो उन्हें ये ये सप्लीमेंट बिल्कुल भी नहीं लेना चाहिए। ये सप्लीमेंट उनके लिए बिल्कुल भी नहीं है, ये सिर्फ उन लोगों के लिए है जो कुछ ज़्यादा अचीव करना चाहते हैं, बहुत सीरियस है अपने गोल को लेके, उनकी फिजिक्स को लेके, उनके रिजल्ट नहीं आ रहे, उनका काम से आने के बाद बहुत ज़्यादा थक जाते हैं, सिर्फ उन लोगों के लिए ज़रूरत पड़ती है Pre Workout की। हर किसी को अपनी बॉडी को इसमें आदत नहीं डालनी चाहिए। अगर आपको इसकी एक बार आदत लग गई तो फिर ये लॉन्ग टाइम के लिए आपके लिए अच्छा नहीं होगा। और सबसे बड़ा इसका नुकसान होता है, इसके अंदर बहुत ज़्यादा मात्रा में कैफीन डाला जाता है। कैफीन ज़्यादा लेने से आपकी जो नींद होती है, नींद के जो हार्मोन्स होते हैं वो डिस्टर्ब होते हैं, आपको टाइम पर नींद नहीं आएगी। जब आप सोना चाहेंगे उस टाइम नींद नहीं आएगी, आपको दिन में नींद आएगी, तो फिर ये भी आपके लिए नुकसान है। सेकंड, जिन लोगों को भी हार्ट पेशेंट है, जिन लोगों को हाई बीपी की प्रॉब्लम रहती है, हार्ट से रिलेटेड कोई भी इशू है, तो ऐसे लोगों को भी ये नहीं लेना चाहिए, because ये लेने के बाद उनका हार्ट रेट इंक्रीज़ हो जाएगा और जिन लोगों को पहले से प्रॉब्लम है तो उनको और ज़्यादा प्रॉब्लम हो सकती है। तो गाइज इसको कभी भी आपको लेना है तो आपको तुरंत खुद से जाके परचेस ना करें, पहले डॉक्टर से एक बार परामर्श ज़रूर करें, उसके बाद ही आप इस सप्लीमेंट को ख़रीदें। तो because इसमें बहुत सारी वार्निंग दे रखी है, इसमें लिखा हुआ है, साफ साफ लिखा हुआ है कि बच्चे और जो भी प्रेग्नेंट लेडी है उन्हें भी नहीं लेना है, जिन्हें हाई ब्लड प्रेशर है उन्हें भी नहीं लेना है। तो इन सारी बातों का आपको बिल्कुल ध्यान रखना है गाइस। तो इसका रिव्यू तो हमने कर दिया, आपको उसको फ़ायदे नुकसान दोनों भी इसके बता दिए। अब इसकी Price की अगर बात की जाए तो इसकी Price आपको लग, मिलती है लगभग दो हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये के आसपास, अट्ठाईस सौ या फिर तीन हज़ार रुपये की रेंज के अंदर ये आपको मिल जाता है। इजीली आप इसे परचेस कर सकते हैं। मैं इसका लिंक अपने डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप एक बार जाके चेकआउट ज़रूर करें। अगर आपको लेना चाहते हो तो आप ले सकते हैं। फ्रेंड्स, सो मैंने अपना काम कर दिया है, आपको मैंने नॉलेज दी है, इन्फॉर्मेशन दी है, ये सिर्फ आपके लिए, because you are the part of Be Healthy India. So अभी आप आपका काम कर सकते हैं। आप इस वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए ताकि हमें मोटिवेशन मिलेगा, आगे हम आपके लिए और भी अच्छे अच्छे कंटेंट ढूंढ के लाएंगे और आप तक इन्फॉर्मेशन पहुंचाएंगे, जानकारी पहुंचाएंगे, ताकि आप स्वस्थ रहेंगे, आपकी फैमिली भी स्वस्थ रहेंगे। तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल में पहली बार आए तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस कीजिए। जब तक आप खुश रहिए, सलामत रहिए। जय हिंद, वंदे मातरम।